Bihar board inter परीक्षा 2024 का Admit Card मिलाकर कॉलेज से लाना होगा छात्रों को। तो बिल्कुल ध्यान से पूरी वीडियो देखिएगा। इंटर का Admit Card मिलाकर कॉलेज से लाए छात्र, Admit Card खुद से डाउनलोड नहीं कर पाएंगे छात्र। इंटर परीक्षा एक फरवरी से सभी तैयारी पूरी कर ली गई है परीक्षा केंद्रों पे। प्रश्न पत्र पढ़ने के लिए पंद्रह मिनट का समय दिया जाएगा। सब कुछ का नया अपडेट जारी कर दिया गया है, तो वीडियो को पूरा ध्यान से देखिएगा। एक एक पॉइंट आपके लिए बहुत जरूरी लेकर आए हैं, तो फटाफट वीडियो को लाइक और शेयर कर दे। चैनल पे पहली बार चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे ताकि बिहार बोर्ड की हर अपडेट सबसे पहले आपको मिलती रहे। सबसे पहले यहाँ पे जानेंगे कि जो एक फरवरी से आपकी इंटर की परीक्षा होने जा रही है, परीक्षा केंद्र पर पूरी तैयारी कर ली है, किस तरीके से आपकी परीक्षा ली जाएगी, सब कुछ का अपडेट यहाँ पे जारी कर दिया है। सबसे पहले Admit Card की बात करें तो Admit Card जो है वो छात्रों को कॉलेज से लाना होगा। इसके लिए भी ऑफिशियल अपडेट यहाँ पे जारी किया गया है कि किस तरीके से छात्रों को फाइनल परीक्षा का Admit Card मिलेगा, जो कि एक फरवरी से शुरू होने जा रही है। वहीं प्रैक्टिकल की परीक्षा भी आपकी 10 जनवरी से जो है वो कॉलेज में शुरू होने जा रही है। तो सब कुछ जानेंगे कि आखिर जो फाइनल Admit Card है, जो एक तारीख से परीक्षा होगा एक फरवरी से, उसका Admit Card जो है वो कब से मिलेगा और कैसे आपको लाना होगा। सबसे पहले यहाँ पे बड़ी अपडेट यहाँ पे देख सकते हैं आप कि इस बार जो है Admit Card खुद से डाउनलोड नहीं कर पाएंगे छात्र। तो यहाँ पे देख सकते हैं सबसे बड़ी अपडेट जो है वो Admit Card खुद से डाउनलोड नहीं कर पाएंगे छात्र, यानी अब आपको खुद से Admit Card डाउनलोड नहीं करना है। उसके लिए साफ साफ बिहार बोर्ड ने निर्देश जारी किया है कि किस तरीके से आपको Admit Card मिलेगा, क्योंकि Admit Card पे जो आपका फोटो रहेगा, फोटो हस्ताक्षर के नीचे सबसे नीचे में आपका प्रिंसिपल का हस्ताक्षर रहेगा और प्रिंसिपल का स्टाम्प रहेगा। इससे क्या होगा कि Admit Card गलत नहीं होगा और किसी भी छात्र की जगह कोई दूसरा छात्र एग्जाम हॉल में शामिल नहीं हो पाएगा। इसीलिए Admit Card खुद से डाउनलोड करने का ऑप्शन बिहार बोर्ड यहां पे हटा दी है। फाइनल एग्जाम का Admit Card चाहे वो इंटर का हो या मैट्रिक का हो, छात्र खुद से डाउनलोड नहीं कर पाएंगे। अब देखिए कॉलेज से कब से मिलेगा, कब आपको कॉलेज जाकर लाना होगा और कॉलेज में क्या मिलाकर Admit Card लेना होगा। अगर Admit Card में कोई गलती रह जाएगी तो आपको परीक्षा में दिक्कत हो सकती है, इसलिए आपको मिला लेना है, उसके बाद कॉलेज से Admit Card लेना है। तो बिल्कुल ध्यान से पूरी वीडियो देखिएगा। सबसे पहले यहाँ पे ये देख लीजिए कि जो प्रैक्टिकल का बारे में बात कर लें तो प्रैक्टिकल की परीक्षा सभी जिलों में है ना 10 जनवरी से जो है अब वो आपकी शुरू हो जाएगी, जो कि आपको प्रैक्टिकल का कॉलेज में ही देना होगा और कॉलेज में ही आपको प्रैक्टिकल का अलग से Admit Card दे दिया जाएगा। नहीं लाए होंगे तो ले लीजिएगा, ठीक है। अब बात कर लेते हैं फाइनल परीक्षा का Admit Card का, क्योंकि यहाँ पे बोला गया है कि फाइनल परीक्षा का Admit Card छात्र जो है वो खुद से डाउनलोड नहीं कर पाएंगे, छात्र को अपने अपने कॉलेज से लाना होगा। तो कब कॉलेज से लाना होगा, क्या क्या डॉक्यूमेंट्स लगेगा Admit Card लाने में, वो भी यहाँ पे हम जानेंगे। इससे पहले ये जान लीजिए कि अभी जो परीक्षा होने जा रही है एक फरवरी से, उसमें अब टेंशन में है कि क्या पढ़ें, एग्जाम में क्या आएगा, अभी तक तो कुछ तैयारी नहीं किए हैं। तो पहले ये जान लीजिए कि कौन-कौन से क्वेश्चन आपको पढ़कर जाने हैं एग्जाम में।
गरीब का बच्चा भी 20 दिन में पढ़कर 90% मार्क्स ला सकता है। इससे बाहर आपके कोई भी क्वेश्चंस नहीं रहेंगे। अगर आप साइंस के स्टूडेंट हैं तो ऑल सब्जेक्ट आपको 1000 में दिया जा रहा है। आर्ट्स का ऑल सब्जेक्ट केवल 500 रुपये में और कॉमर्स का ऑल सब्जेक्ट केवल 700 रुपये में, यानी गरीब से गरीब भी अब यहाँ पे 20 दिन में पढ़कर 90% से एवं मार्क्स ला सकते हैं। पेमेंट करने के लिए देखिए आपको करना क्या है। पेमेंट करने के लिए आपको दिए गए nine five zero four five one zero five double zero पे इस नंबर पे फोन पे के माध्यम से ये पैसे पेमेंट करने हैं। पेमेंट के बाद व्हाट्सअप नंबर पे आपको सेंड करना है इसका स्क्रीनशॉट और तुरंत आपको पीडीएफ मिल जाएगा और इसे एकदम जो है रगड़ कर याद कर लेना है, इससे बाहर कुछ नहीं आएगा। ऑफर सिर्फ कुछ दिनों में है और आपको बता दें कि इस ऑफर के अंतर्गत अगर आप लेते हैं तो इससे बाहर आपके एग्जाम में कुछ तो आता ही नहीं है और केवल पंद्रह दिन में आप इसे अच्छे से याद कर सकते हैं, रगड़ कर याद कर सकते हैं। यानी पंद्रह दिन भी बचा हुआ है तो इसका फायदा आप उठा लें फटाफट तरीके से, क्योंकि एग्जाम है, ये आपके कैरियर का सवाल है और आपका यहाँ पे अगर सारे क्वेश्चन आप लगा लेते हैं तो 90% मार्क्स जो है आसानी से आ जाएगा। हर बच्चा यहाँ पे ला सकता है। अगर वो कुछ भी नहीं पढ़ा है, कोई भी टेंशन में है तो आप इस कोर्स को ले सकते हैं। सीधे आपके मोबाइल में जाएगा और आपको एक एक क्वेश्चन देख लेना है और इससे बाहर आपका कुछ नहीं आएगा। बहुत बड़ा मौका है, ये मौका सिर्फ कुछ दिन के लिए निकाला गया है ताकि हर गरीब बच्चे भी इसका फायदा उठा सकें। आर्ट्स वाले का 500 है और कॉमर्स वाले का 700 और साइंस वाले का ऑल सब्जेक्ट यहाँ पे 1000 में दिया जा रहा है। तो बहुत जबरदस्त मौका है, बिल्कुल फायदा उठाए और फाइनल परीक्षा में जाके एकदम धमाल मचा दे।
Admit Card लाने जाएंगे कॉलेज से, वो एक चीज़ ध्यान देंगे, क्योंकि कॉलेज जो है वो Admit Card अपने यूजर आईडी और पासवर्ड से डाउनलोड करेगी, उस पर कॉलेज का नीचे में प्रिंसिपल सिग्नेचर करेगा, स्टाम्प लगाएगा, उसके बाद छात्रों को निर्गत की जाएगी। तो छात्र जब भी Admit Card लेने जाए तो वहाँ पे देख लेंगे नीचे में प्रिंसिपल का सिग्नेचर है या स्टाम्प है या नहीं, क्योंकि बिना प्रिंसिपल का सिग्नेचर और बिना स्टाम्प का आपको जो Admit Card अगर आपके पास चला जाएगा तो आप परीक्षा सेंटर पे जाएंगे तो वहां पे आपको बाहर कर देगा कि ये Admit Card जो है वो सही नहीं है, इस पे कॉलेज का सिग्नेचर नहीं है और ना ही कॉलेज का स्टाम्प है। तो इसको मिला लीजिएगा, सबसे पहले यही मिलाना है आपको। उसके बाद दूसरा चीज क्या मिलाना है कि आपको अपना फोटो मिला लेना है कि आपका फोटो है या नहीं है। अगर आपका फोटो नहीं है तो घबराना नहीं है, वहां पे प्रिंसिपल का सिग्नेचर करवाकर आपको वेरीफाई करवा लेना है ताकि पहले आप एग्जाम दे दें और उसके बाद अगर समय रहेगा तो आप फोटो सही करवा लीजिएगा। समय अगर नहीं है तो सिग्नेचर करवाकर फोटो वेरीफाई करवा लेना है, अपना जो भी आपका आधार कार्ड है उससे वेरीफाई करवा लीजिएगा कॉलेज के थ्रू, और एग्जाम सेंटर पर जाएंगे तो कोई दिक्कत नहीं होगा। ठीक है, तो इस तरीके से आपको दो चीज ध्यान रखना है।
कॉलेज का हस्ताक्षर और अपना फोटो, है ना। तीसरी चीज की बात करें तो सब्जेक्ट मिला लीजिएगा, अगर आपका बायो है तो बायो सब्जेक्ट है या नहीं, मैथ एक्स्ट्रा में है तो मैथ एक्स्ट्रा है या नहीं, ठीक है। सभी सब्जेक्ट का अच्छे से मिलान कर लेना है और उसके बाद Admit Card लेकर घर चले आना है, ठीक है। Admit Card कब लाने जाना है तो ये देख लीजिए यहाँ तो भी छात्र Admit Card लाने जाएंगे वो दो चीज़ का और भी ख्याल रखेंगे कि Admit Card लाने के लिए कौन कौन से डॉक्यूमेंट जो है वो कॉलेज में लेकर जाना होगा। तो सबसे पहले यहाँ पे जान लीजिए कि अगर आप खुद जा रहे हैं Admit Card लाने के लिए तो आपके पास जो है आधार कार्ड है तो भी चल जाएगा, या कॉलेज का आईडी कार्ड है जो कि कॉलेज निर्गत करती है तो वो भी चल जाएगा, ठीक है। तो खुद आपको जाना होगा और वहां पे आपको एक अटेंडेंस शीट दिया जाएगा जिसमें आपको सिग्नेचर करना होता है Admit Card लेने के बाद। तो सिग्नेचर करेंगे उसके बाद आपको Admit Card दे दिया जाएगा। अगर किसी कारणवश आपका Admit Card खो जाता है तो कॉलेज उसके लिए जिम्मेवार नहीं होगा, क्योंकि आपसे वो सिग्नेचर करवा लेता है कि आपने एडमिट, कॉलेज ने आपको Admit Card दे दिया है। इसीलिए कॉलेज का जो निर्देश है कि छात्र छात्राएं खुद से अपना Admit Card लेने आए, लेकिन खास परिस्थिति में अगर कोई बीमार है या किसी कारणवश नहीं आ पाता है तो उसके पेरेंट्स जाकर ला सकते हैं, ठीक है। पेरेंट्स जाकर ला सकते हैं, उसके लिए उसका आधार कार्ड या कॉलेज का आईडी कार्ड, ठीक है, और जो आईडी कार्ड होगा उसमें पेरेंट्स का नाम रहना चाहिए और वही जिनका नाम है वही जाके Admit Card ला सकते हैं, यानी कोई दोस्त को लाने का नहीं दिया जाएगा क्योंकि वहाँ पे सिग्नेचर लगता है, ठीक है। तो इस सब चीज़ का ध्यान रखिएगा और अच्छे से Admit Card लाइएगा ताकि Admit Card में किसी तरह की गलती ना हो, क्योंकि अगर Admit Card में गलती हो जाती है तो फाइनल एग्जाम में है ना टेंशन हो जाता है और एग्जाम भी खराब चला जाता है प्रेशर में। तो इस चीज़ का ध्यान रखिएगा और बिल्कुल घबराना नहीं है। कब से Admit Card आपको कॉलेज में जाकर लाना है इसके लिए यहाँ पे डेट जारी किया गया है। तो सबसे पहले डेट देख लीजिए किस दिन जाना है, कब आपका फाइनल एग्जाम का Admit Card कॉलेज में मिलेगा। खुद से डाउनलोड नहीं करना है, साफ साफ यहाँ पे मना कर दिया है कि आप खुद से डाउनलोड कर ही नहीं पाएंगे, ठीक है। कितना ही प्रयास कर लीजिए खुद से डाउनलोड नहीं होगा। बिहार बोर्ड ने इसके लिए यूजर आईडी और पासवर्ड डाला है जो कि कॉलेज का है, कॉलेज ही डाउनलोड करके स्टाम्प के साथ आपको देगी। फाइनल परीक्षा का Admit Card की बात कर ले तो फाइनल परीक्षा का Admit Card 21 जनवरी को बिहार विद्यालय परीक्षा समिति जारी करेगी और 21 जनवरी से 31 जनवरी तक जो Admit Card है फाइनल परीक्षा का जो 1 फरवरी से है वो आपके कॉलेज में बांटा जाएगा। 21 जनवरी से लेकर 31 जनवरी के बीच जो है वो आपको कॉलेज से ले आना होगा फाइनल परीक्षा का Admit Card, क्योंकि 1 फरवरी से आपकी परीक्षा जो है वो यहाँ पे होने वाली है। और जो प्रैक्टिकल का Admit Card नहीं लाए हैं अब तक, प्रैक्टिकल का Admit Card ले लीजिएगा क्योंकि 9 जनवरी तक प्रैक्टिकल का Admit Card मिलेगा और 10 जनवरी से आपकी परीक्षा जो है वो यहाँ पे प्रैक्टिकल की ली जाएगी, ठीक है। तो प्रैक्टिकल का Admit Card ले आना है और 21 जनवरी के बाद जो है वो आपको मेन पेपर का Admit Card मिलेगा। और इस चैनल पे जो भी वन शॉट वीडियो करवाए गए हैं उसे जरूर से लगा लीजिएगा ताकि ऑब्जेक्टिव में भी सारे क्वेश्चन आप बना के आ पाएँ। ठीक है, लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है टेलीग्राम और व्हाट्सएप ग्रुप का, तो जरूर से ज्वाइन कर लीजिएगा। और प्लेलिस्ट में जाकर एक बार सारा क्वेश्चन जरूर से लगा लीजिएगा इस चैनल का प्लेलिस्ट में जाकर। ठीक है गाइज, तो बने रहे इस चैनल के साथ, जो भी आपके ऑथेंटिक अपडेट होगी सबसे पहले आपको यहाँ पे मिलती है। तो वीडियो को शेयर कीजिए और कमेंट करके जरूर बताएं कि इस बार जो है वो आप कितने तैयार हैं इंटरमीडिएट परीक्षा के लिए और क्या लगता है कितना मार्क्स आप लाने वाले हैं। अगर अच्छा मार्क्स लाने वाले हैं तो जय मां सरस्वती कमेंट करके जरूर लिखिएगा। ठीक है, मिलते हैं आपसे नई वीडियो में नई अपडेट के साथ। Thanks for watching this video.